चलिए मेरे दोस्त आज शुरू करते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं, शुरू करने जा रहे हैं संविधान की अनुसूचियाँ एवं अनुच्छेद, जो कि रफ्तार के रूप में चलेंगे, रैबिट जीके के रफ्तार में चलेंगे। तो कैसा लगता है ये जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे और टाइम वेस्ट ना करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो शुरुआत ही है संविधान की अनुसूचियाँ एवं अनुच्छेद। तो चलिए, संविधान सभा की प्रारूप समिति द्वारा प्रस्तुत प्रारूप संविधान में कितनी अनुसूचियां थी? तो याद रखिएगा 8 अनुसूचियां थी। शुरुआती दौर का बात हो रही है, 8 अनुसूचियां थी, याद रखिएगा। फिर उसके बाद क्वेश्चन क्या बनता है यहाँ पे देखिए, संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां थी? तो याद रखिएगा 8 ही थे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा कि संविधान सभा का प्रारूप समिति द्वारा प्रस्तुत प्रारूप संविधान में कितनी अनुसूचियां थी? तो 8 थी। इसी, इसी तरह देखिए, संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित जब हुआ था उस समय भी 8 ही था, ध्यान रखना है, ठीक है। अब चलते हैं, अब सवाल है कि वर्तमान में भारतीय संविधान की कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो 12 हैं, याद रखिएगा, 1 2, ठीक है, 12 है, याद रखेंगे वर्तमान में। आगे सवाल है कि किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान की 9वीं अनुसूची जोड़ी गई है? तो प्रथम, याद रखिएगा, प्रथम संविधान संशोधन द्वारा जो है भारतीय संविधान की 9वीं अनुसूची जोड़ी गई है, ये ध्यान रखिएगा। आगे सवाल बनता है, यहाँ पे सवाल बनता है कि 52 में, 52 में मतलब बावन, बावन याद रखिएगा में संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा 1985 ईस्वी में, मतलब 1985 में कौन सी अनुसूची को भारतीय संविधान में शामिल किया गया है? तो 10वीं अनुसूची को शामिल किया गया है, ये ध्यान रखना है। आगे सवाल आपका बहुत ज़बरदस्त बनता है कि 73 संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूचियां जोड़ी गई है? तो 11वीं अनुसूचियां जोड़ी गई है, जो कि ये पंचायत से संबंधित है, ठीक है, याद रखिएगा। आगे सवाल आपका बनता है कि 74वें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची शामिल है? तो याद रखिएगा 12वीं अनुसूची शामिल है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। आगे चलेंगे, देखिए 73वां संविधान संशोधन पंचायत से, चौहत्तरवां संविधान संशोधन नगर पालिका से, ये ध्यान रखना है। आगे सवाल बनता है कि संविधान की द्वितीय अनुसूची का संबंध जो है याद रखिएगा पदाधिकारियों के वेतन से है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। आगे सवाल आपका देखिए बनता है कि भारत संघ में शामिल राज्यों और संघ शासित क्षेत्रों को उल्लेखित भारतीय संविधान के किस अनुसूची में है? तो प्रथम अनुसूची में है, ये ध्यान रखना है। आगे सवाल आपका बनता है कि राष्ट्रपति, राज्यों के राज्यपाल, सर्वोच्च और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों तथा भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक आदि के वेतन के संबंध में प्रावधान संविधान के किस अनुसूची में किया गया है? तो याद रखिएगा द्वितीय अनुसूची में किया गया है, ये ध्यान रखना है। जैसे ही नियंत्रक की बात होगी, महालेखा परीक्षक की बात होगी, वेतन की बात होगी, तो याद रखिएगा द्वितीय अनुसूची को याद करेंगे।
आगे सवाल यहाँ पे देखिए, थोड़े से जूम कर देता हूँ, ठीक है, थोड़े से जूम कर देता हूँ, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे देखिएगा कि भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची का संबंध जो है क्या है, तो याद रखिए तीसरी अनुसूची की बात होगी शपथ तथा प्रतिज्ञान से है, मतलब शपथ से संबंधित है, याद रखिएगा। ठीक है, तीसरी अनुसूची। आगे सवाल आप देखिए कि संविधान की किस अनुसूची में प्रत्येक राज्यों तथा संघ राज्य क्षेत्रों के लिए राज्यसभा में स्थानों के आवंटन की सूची है, तो याद रखिएगा चतुर्थ मतलब चौथा अनुसूची, याद रखिएगा। संविधान की किस अनुसूची में प्रत्येक राज्यों तथा संघ राज्य क्षेत्रों के लिए राज्यसभा के राज्यसभा में स्थानों का आवंटन है, तो चौथा है, याद रखिएगा। आगे सवाल देखते हैं तो भारत के भारत के संविधान के किस अनुसूची अनुसूची या अनुच्छेद का संबंध स्वशासीय जिले परिषद से है, तो याद रखिएगा छठा अनुसूची से है, याद रखिएगा। ठीक है, छठा अनुसूची से। आगे सवाल है कि भारत के संविधान की किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है, तो पांचवी है, याद रखिएगा। क्या है? पांचवी है, ये ध्यान रखना है। आगे सवाल है कि भारत के संविधान की छठी अनुसूची का प्रमुख उपबंध जो है, छठी अनुसूची का प्रमुख जो उपबंध होते हैं, संबंध जो है किससे है, तो याद रखिएगा असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम से है, याद रखिएगा। ठीक है, उसी तरह यहाँ पे चलेंगे, भारत के किस राज्य में संविधान की छठी अनुसूची लागू नहीं होती है, तो मणिपुर से। याद रखिएगा छठी जो अनुसूची अगर लागू नहीं होती है तो मणिपुर से में लागू नहीं होती है। मैं इसलिए पढ़ रहा हूँ क्वेश्चन स्पीड में क्योंकि वन लाइनर है, वन लाइनर में हमें टॉपिक बाय टॉपिक ख़त्म करना है, तो बहुत बड़ा सिलेबस है, इसलिए कर रहा हूँ। और नहीं तो मेरा पुराना वीडियो डाला हुआ है, उसको बेसिक रूप से आप पढ़ सकते हैं, मैंने पढ़ाया है। ठीक है, इसका मॉक टेस्ट भी करवा चुका हूँ, फिर से करवा दूंगा, बस आप तैयार रहें, क्योंकि bihar ssc निकालना है तो निकालना है, या आईएसएससी का कोई भी एग्ज़ाम आप अगर कंपटीशन दे रहे हैं ना, क्वेश्चन ना मेरा यूट्यूब चैनल से मिले तो मैं पढ़ाना छोड़ दूंगा, क्योंकि मिलना है तो मिलना है, याद रखिएगा। भारतीय संविधान में 22 भाषाओं को राज्य भाषा का दर्जा प्रदान किया गया है। इन राज्य भाषाओं का उल्लेख किस सूची में है, तो आप जानते हैं जैसे ही 22 भाषा की बात होगी, 8वीं अनुसूची की बात होगी। ठीक है, पंचायत का वीडियो नहीं देखें तो पंचायत का भी देख लीजिएगा, क्योंकि पंचायत का वीडियो मैंने दे चुका हूँ। आगे सवाल है, भारतीय संविधान की 8वीं अनुसूची का संबंध जो है किससे है, तो याद रखिएगा राष्ट्रभाषा की सूची से, याद रखिएगा, और इसमें 22 भाषाएं जोड़ी गई है, याद रखिएगा।
आगे सवाल है कि किस अधिनियम को संविधान की किस अनुसूची में सम्मिलित करने पर उसकी वैधता को किसी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है? तो वो है नौवीं अनुसूची को। नौवीं अनुसूची को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है, याद रखिएगा। ठीक है, आगे चलेंगे। आगे सवाल यहाँ पे देखिए, किस राज्य के आरक्षण विधेयक को नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया है? और कोई नहीं, तमिलनाडु को किया गया है। अगर आपसे पूछे कि किस राज्य के आरक्षण विधेयक को नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया है, वो है तमिलनाडु को, याद रखिएगा। यहाँ पे बहुत अच्छा सवाल है, वीवीआई सवाल है, ये पूछते रहता है। दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवरण जो है संविधान की किस अनुसूची में दिया गया है? तो दसवीं अनुसूची में दिया गया है, ये ध्यान रखना है। आगे सवाल, भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची का संबंध जो है किससे है? तो पंचायती राज अधिनियम से है, ये ध्यान रखना है। तो भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची का संबंध जो है पंचायती राज अधिनियम से है, आप जानते हैं। ठीक है, आगे सवाल बनता है कि भारतीय संविधान की बारहवीं अनुसूची का संबंध जो है किससे है? तो नगरपालिकाओं के आधिकारिक जो है संबंधी प्रावधान है, आप जानते हैं। तो बारहवीं पंच जो अनुसूची है या देखिए नगरपालिका से है, और ग्यारहवीं पंच जो है अनुसूची है वो पंचायती से है। और तिहत्तरवीं संविधान संशोधन पंचायती से है, सेवेंटी फोरवां संविधान संशोधन नगरपालिका से है। क्लियर हो गया, अब तो दिक्कत नहीं होगा। याद रखिएगा, पंचायती का अगर वीडियो नहीं पढ़े तो पढ़ लीजिएगा, क्योंकि बहुत बार पूछेगा। आगे सवाल है, यदि भारत के यदि भारत संघ को एक नए राज्य का सृजन करना हो तो संविधान को अनुसूची में से किस अनुसूची को अवश्य संशोधन किया जाना चाहिए? तो याद रखिए, पहला ही जो जो आपका जो अनुसूची है उसी में होगा। क्यों? क्योंकि एक नया राज्य का सृजन करना है, एक नया राज्य को अपने आप में मिलाना है भारत में, तो वो क्या है, नया राज्य बनाना है। जैसे कि आंध्र प्रदेश तेलंगाना बना, राज्य बना, तो उस जो है पहली अनुसूची में ही सम्मिलित है। क्लियर हो गए, चलिएगा आगे सवाल है कि संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? तो देखिए, अगर बात करें पारित जब हुआ था मूल रूप से, तो उस समय तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे और आठवीं अनुसूचियां हैं। ठीक है, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठवीं अनुसूचियां हैं। अब बात यहाँ उठता है कि वर्तमान में, तो देखिए वर्तमान में अनुच्छेद आर्टिकल की बात है ना, थोड़े थोड़े आंकड़े अलग अलग देते हैं किताब, ठीक है, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, किताब बोलता है, लेकिन अनुसूची जो बारह है तो बारह है, ये ध्यान रखिएगा। तो वर्तमान समय में भारतीय संविधान में गणना की दृष्टि से कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? तो याद रखिए चार सौ जो है फोर एटी सिक्स अनुच्छेद हैं, आर्टिकल हैं, और बारह अनुसूचियां हैं, ये ध्यान रखना है। ठीक है, कहीं कहीं कम बेसिस आंकड़े होते हैं, लेकिन रहेगा इसी के आसपास, याद रखिएगा। ठीक है, लेकिन मूल रूप से तीन सौ पंचानवे है, याद रखिएगा।
आगे सवाल है कि डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है सबसे महत्वपूर्ण है? तो आप जानते हैं आर्टिकल 32, मतलब 32 अनुच्छेद जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है भीमराव अंबेडकर के द्वारा। ठीक है, इसे क्या कहा जाता है ये बताइएगा, क्योंकि मैंने बहुत बार बताया भी हूँ प्रैक्टिस सेट में। आगे सवाल है कि संविधान के किस अनुच्छेद में यह अंकित है कि भारत, भारत राज्यों का संघ है? तो आर्टिकल 1 में, मतलब अनुच्छेद 1 में है, याद रखिएगा। आगे सवाल बनता है मेरे दोस्त, आगे सवाल बनता है मेरे दोस्त, याद रखिएगा। आगे सवाल है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा भारत में नए राज्य का गठन होता है? तो आर्टिकल 3 में होता है, ये ध्यान रखना है। तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा भारत में नए राज्य का गठन होता है? तो आर्टिकल 3 में होता है। आगे सवाल है कि भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान है? तो याद रखिएगा आर्टिकल 5 से 11 में। जैसे ही नागरिकता की बात होगी तो 5 से 11 याद रखिएगा अनुच्छेद। ठीक है, ये सब पढ़ा चुका हूँ, इसे टॉपिक बाय टॉपिक भी पढ़ाऊंगा, टेंशन ना लेंगे, लेकिन आगे वन लाइनर खत्म करते हैं। आगे सवाल है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? तो याद रखिएगा अनुच्छेद 12 से 35 किए गए हैं, ये ध्यान रखना है। आगे सवाल है, आगे सवाल है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है धर्म, वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव पर रोक लगता है? तो याद रखिएगा वो है आर्टिकल 15, मतलब अनुच्छेद 15, ये ध्यान रखना है। आगे सवाल है कि कौन सा अनुच्छेद जो है नौकरियों तथा शैक्षणिक संस्थाओं में समाज के कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार को अधिकार प्रदान किया गया है? तो वो है अनुच्छेद 16। 16 जो है आर्टिकल जो 16 है उसमें यह याद रखिएगा जो कि जो नौकरी के लिए तैयारी करते हैं या शैक्षणिक संस्थान में जहाँ जहाँ आरक्षण हो सकता है वहाँ का जो उपबंध किया गया है, दिया गया है, उपलब्ध करवाया गया है वो केंद्र सरकार द्वारा, तो वो आर्टिकल 16 के तहत। ठीक है, याद रखिएगा। आगे सवाल यहाँ पे बनता है कि संविधान के किस अनुच्छेद के तहत छुआछूत को समाप्त किया गया है? तो अनुच्छेद 17। ठीक है, अस्पृश्यता कहा जाता है ना उसे, उसी को छुआछूत कहते हैं, तो आर्टिकल 17 के तहत। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सवाल बनता है कि भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में जो है, कौन से अनुच्छेद में किसी भी रूप के अस्पृश्यता, याद रखिएगा, निषेध के लिए प्रधान है, तो वो है अनुच्छेद 17। यही इसी को छुआछूत कहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन दो ढंग में था, दोनों में घुमा दिया। ठीक है, आगे चलेंगे। संपूर्ण भारत के भूभाग में मुक्त रूप से आवागमन, ठीक है, आवागमन करने का अधिकार जो है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जो है मौलिक अधिकार है? तो वो है अनुच्छेद 19 के तहत। ठीक है, आवागमन करने का अधिकार जो है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो याद रखिएगा आर्टिकल 19 के तहत। इसका मतलब नहीं कि मीडिया से संबंधित है तो खाली मीडिया होगा, इसमें सब आते हैं, याद रखिएगा। तो भूभाग से मुक्त रूप से आवागमन करने का अधिकार जो है आर्टिकल 19 में चर्चा है। ठीक है, ये ध्यान रखना है। ठीक है, जो इंपॉर्टेंट है उसी का चर्चा हो रहा है, अन्यथा नहीं हो रहा है, याद रखिएगा। यहाँ पे चलिएगा, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? देखिए प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है तो आर्टिकल 19 तो है ही, आर्टिकल 19 की जो है आई के ए में है, याद रखिएगा। ठीक है, आगे सवाल देखिए, मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद जो है बच्चों के शोषण से संबंधित है? तो याद रखिएगा अनुच्छेद 24 है, ये ध्यान रखना है। तो अगर आपसे पूछे मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद जो है बच्चों के शोषण से संबंधित है, तो वो है आर्टिकल 24। ठीक है, ये ध्यान रखना है। आगे सवाल आप देख सकते हैं कि भारतीय संविधान के कौन सा अनुच्छेद जो है धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी देता है? तो अनुच्छेद 25 से 28 देता है। ठीक है, 25 से 28 देता है। आगे सवाल आप देख सकते हैं कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों को, अल्पसंख्यक जो होते थे को के हित की संरक्षण की व्यवस्था की गई है, संरक्षा की व्यवस्था की गई है, बचाने की, सहयोग करने की व्यवस्था की गई है, वो आर्टिकल 29 में इसकी चर्चा है, याद रखिएगा 29 में। आगे सवाल यहाँ पे देखिए कि कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है? तो वो है आर्टिकल 32, मतलब अनुच्छेद 32, क्योंकि इसी को भीमराव अंबेडकर जो है आर्टिकल जो 32 है इसे आत्मा का है। ठीक है, आत्मा कहे हैं। अब बताइएगा क्या आत्मा कहे हैं। ठीक है, आगे यहाँ पे देखिए, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेद में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? तो याद रखिएगा 36 से 51 है, याद रखिएगा, मतलब इक्यावन है, याद रखिएगा आर्टिकल 36 से 51 तक है, याद रखेंगे। आगे सवाल देखिए, आगे है कि भारतीय संविधान के अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद 38 में है, मतलब आर्टिकल 38 में है। तो अनुच्छेद 38 में क्या है भाई? तो जो सब भारत संविधान के अंतर्गत जो कल्याणकारी राज्य की अवधारणा है उसकी बात करता है, याद रखिएगा। आगे यहाँ पे देखिए कि सम्मान जो है, समान जो है, सम्मान नहीं समान, न्याय और निःशुल्क विधि सहायता का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद उनचालीस के ए में है, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछ दे कि निःशुल्क विधि सहायता का प्रावधान जो है या न्याय की बात करता है तो आर्टिकल जो है थर्टी नाइन ए में है, याद रखिएगा।
आगे 40 की बात करते हैं तो 40 हमारे पंचायत से है, तो भाई चलिए देखते हैं। तो भारतीय संविधान के कौन सा अनुच्छेद जो है राज्य सरकार को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है? तो आर्टिकल 40 देता है, मतलब अनुच्छेद 40 देता है। आगे चलेंगे, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है समान नागरिक संहिता से संबंधित है? तो याद रखिएगा अनुच्छेद 44 है, ये ध्यान रखना है। चलिए आगे चलते हैं। आगे देखिए कि बयालीसवें संशोधन, मतलब बयालीसवें संशोधन द्वारा याद रखिएगा संविधान के किस अनुच्छेद को मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है? तो वो है आपका अनुच्छेद 51 का ए है। ठीक है, मतलब 51 का ए है, मतलब इक्यावन ए है, याद रखिएगा। बयालीसवें संविधान द्वारा याद रखिएगा जो इक्यावन जो होता है 51 ए जो है आर्टिकल में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया है 52 के तहत। आगे चलेंगे, संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी, जिनका प्रयोग जो है जिनका प्रयोग वह स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करेंगे, किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद तिरपन में, याद रखिएगा अनुच्छेद तिरपन में, मतलब 53 में याद रखिएगा। तो कार्यों की शक्ति राष्ट्रपति में निहित है, ये याद रखिएगा आर्टिकल 53 में करते हैं। आगे सवाल बनता है 57 की, तो भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यता निर्धारित करता है? तो वो है आपका 57, याद रखिएगा आर्टिकल 57। आगे चलेंगे, आगे सवाल है कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? तो याद रखिएगा आर्टिकल 61, याद रखिएगा आर्टिकल 61। ठीक है, आगे चलेंगे। आगे सवाल बनता है कि संविधान के किस अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान किया गया है? तो याद रखिएगा आर्टिकल 63, मतलब तिरसठ में याद रखिएगा। महाभियोग इकसठ और ये उपराष्ट्रपति के पद का प्रावधान किसमें? तो तिरसठ में। ठीक है, याद रखिएगा। आगे सवाल है संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा लोकसभा के प्रति उत्तरदायी हैं? तो आर्टिकल 75, याद रखिएगा आर्टिकल 75 मतलब अनुच्छेद 75। ठीक है, अब 75 में एक और बनता है, क्या बनता है भाई? तो देखिए भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है केंद्र में मंत्रिपरिषद की नियुक्ति तथा पदच्युत मतलब पद पे है, याद किया को विवेचित करता है, तो वो है आर्टिकल 75। बस इतना ध्यान रखना है, अनुच्छेद याद रखिएगा।
ठीक है, मंत्रिपरिषद की बात ही होगी तो अनुच्छेद 75 याद रखिएगा। कौन सा अनुच्छेद जो है भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति से संबंधित है? तो और कोई नहीं, 76 है, याद रखिएगा, अनुच्छेद 76 है, याद रखेंगे। ठीक है, 76 है। आगे चलेंगे, आगे सवाल बनता है, यहाँ पे देखिएगा कौन सा अनुच्छेद जो है संसद के दोनों अधिवेशनों के बीच छह माह के अंतराल के अनिवार्यता का कारण करता है? तो वो है आर्टिकल 85, मतलब अनुच्छेद पचासी। पचासी से और संबंधित क्या है कि राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा को भंग कर सकता है? तो वो है अनुच्छेद पचासी। ठीक है, खत्म। मतलब छह माह के अंतराल तक जो है करना है आपको, तो अनुच्छेद पचासी के बाद होगा। अगर लोकसभा को भंग कर सकता है राष्ट्रपति तो वो भी अनुच्छेद पचासी में। अब चलते हैं डायरेक्ट 108 पे आते हैं आगे। तो यहाँ पे देखिएगा संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संसद की संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है? तो अनुच्छेद 108 में किया गया है। ठीक है, संयुक्त बैठक मतलब लोकसभा राज्यसभा की बैठक की अगर बात होगी तो हम 108 को आर्टिकल को याद रखेंगे। अगर आपसे सवाल पूछे कि संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है तो अनुच्छेद 110 में। ठीक है, आर्टिकल 110 में। तो अगर आपसे पूछेगा कि संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक को की जो है परिभाषा दी गई है तो वो याद रखिएगा 110 में। ठीक है, क्लियर हो गए। आगे चलते हैं। आगे आप सवाल देख सकते हैं कि सवाल जो बन रहा है बहुत ही सटीक बन रहा है। क्या बन रहा है तो देखिए, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत प्रत्येक वित्तीय वर्ष के लिए याद रखिएगा भारत सरकार की जो है प्रकलिति प्रकलिति प्राप्ति और व्ययों का एक विवरण संसद में संसद के समक्ष रखा जाता है, तो वो है अनुच्छेद 112 में। देखिए अनुच्छेद 112 की अगर बात करें तो आप ध्यान से देख सकते हैं कि इसमें किसकी बात कर रहा है, प्रकल प्रकल समिति होता है ऐसे, या प्रकलिति प्राप्ति या व्यय की बात होगी तो हम अनुच्छेद 112 को याद करेंगे। बस इतना ध्यान रखना है, इसमें ज़्यादा ध्यान नहीं देना, ये आएगा भी नहीं उतना ज़्यादा। हाँ, ये आएगा संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है, मतलब रीट जारी कर सकता है, तो वो कर सकता है 123, आर्टिकल 123। ठीक है, 1 2 3 ऐसे याद रखिएगा, तो अनुच्छेद 123। ठीक है, अध्यादेश मतलब रीट की बात करता है। आगे सवाल है कि संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाने के प्रावधान करता है? तो देखिए राष्ट्रपति की बात होती तो हम इकसठ की बात करते हैं महाभियोग का, लेकिन सर्वोच्च न्यायालय और न्यायाधीश की बात कर देंगे तो हम आर्टिकल याद रखिएगा क्या करेंगे, अनुच्छेद 124 याद रखेंगे। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आगे चलते हैं।
आगे आप देख सकते हैं कि राष्ट्रपति राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के, सर्वोच्च न्यायालय से संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत परामर्श ले सकता है? तो याद रखिएगा वो है 143 के तहत। मतलब आर्टिकल 143 के तहत क्या होगा कि राष्ट्रपति जो है सर्वोच्च न्यायालय से संविधान के किस, मतलब संविधान के जो जो भी परामर्श होते हैं ले सकता है, याद रखिएगा अनुच्छेद 143 के तहत। ठीक है, क्लियर। यहाँ पे देखिए सर्वोच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय अपने द्वारा सुनने सुनाए, यहाँ पे थोड़ा सा बढ़िया से कर देता हूँ, है ना। यहाँ पे सर्वोच्च न्यायालय अपने द्वारा सुनाने सुनाए गए किसी निर्णय या आदेश का पुनरावलोकन कर सकता है। यह व्यवस्था संविधान के किस आर्टिकल में वर्णित है? तो वो और कोई नहीं, अनुच्छेद 137 में वर्णित है, ये ध्यान रखना है। ठीक है, 137 में। यहाँ पे देखिएगा संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है भारत के नियंत्रक और महालेखक परीक्षा के कर्तव्य को निर्धारित करता है? तो और कोई नहीं, एक सौ उनचास करता है, आर्टिकल 149 करता है, याद रखिएगा। तो अगर आपसे पूछे कि संविधान का कौन सा ऐसा आर्टिकल है या अनुच्छेद है जो कि नियंत्रक और महालेखा परीक्षा जो हो, जो होते हैं परीक्षक, उनका कर्तव्य निर्धारित होता है, तो वो है हमारा आर्टिकल 149, मतलब एक सौ उनचास। आगे सवाल बनता है यहाँ पे देखिए कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान है? तो वो याद रखिएगा अनुच्छेद 169 है, याद रखिएगा। देखिए ये जो एडुटेरिया का अगर आप दे रहे होंगे प्रैक्टिस सेट, तो उसमें क्या है कि 168 कर दिया है, ठीक है, तो गलत नहीं किया है, 168 से लेकर 169 माना गया है। तो याद रखिएगा अगर ऑप्शन रहेगा तो एक ही रहेगा 168, नहीं तो 169 होंगे, तो इस पे ध्यान रखना है। ठीक है, क्लियर हो गया। जैसे ही विधान परिषद की बात होगी, विधानसभा विधान परिषद की बात होगी, तब ध्यान रखना है। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे सवाल है कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यपाल जो है राज्य की विधानसभा को सम, जो है संबोधित करने का प्रावधान है? तो वो आर्टिकल 176 मतलब 176। याद रखिएगा 176 अनुच्छेद में क्या चर्चा है कि राज्यपाल जो है, राज्यपाल जो है राज्य की विधानसभा को संबोधित करने का प्रावधान है, याद रखिएगा राज्यपाल के, ठीक है, राज्यपाल के राज्य की। ठीक है, चलिएगा आगे सवाल बनता है कि भारतीय संविधान में सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय को न्यायिक पूर्णावलोकन की शक्ति प्रदान की गई है, यह व्यवस्था संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो आप याद रखिएगा आर्टिकल 226 में, मतलब अनुच्छेद 226 ये कहता है कि हमारा जो सर्वोच्च न्यायालय है, उच्च न्यायालय है, उसमें न्यायिक पूर्णावलोकन अगर करना है तो वो शक्ति प्रदान है हमारे न्यायालय को, याद रखिएगा। तो यह व्यवस्था जो है आर्टिकल 260 मतलब 226 के तहत दिया गया है। चलेंगे।
आगे सवाल देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अधीनस्थ या जिला न्याय जी, जिला जो न्यायालय है का जो है प्रावधान किया गया है? तो याद रखिएगा अनुच्छेद 233 में चर्चा इसकी की गई है। अगर आपसे पूछे कि अनुच्छेद 233 जो है क्या है भाई, तो इसमें क्या चर्चा है ये ध्यान से सुनिएगा। इसमें क्या है कि इसके तहत जो जिला न्यायालय है न्यायालय है का प्रावधान किया गया है, ये ध्यान रखना है, बस इतना ही ध्यान रखना है। आगे सवाल देखते हैं। आगे सवाल है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है संवैधानिक प्रावधानों की संघीय संसद या राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बन बनाए गए नियमों कानूनों का प्राथमिकता प्रदान करती है? तो याद रखिएगा अनुच्छेद 245 याद रखिएगा। तो आर्टिकल 245 जो है याद रखेंगे, 245 याद रखिएगा। तो भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है संवैधानिक प्रावधानों की संघीय संसद या राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों कानूनों का कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करती है? तो आर्टिकल 245। आगे सवाल बनता है क्या है? आगे सवाल बनता है कि संविधान के किस अनुच्छेद के तहत अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास है? तो याद रखिएगा वो है अनुच्छेद 248। क्या है? 248। आगे चलेंगे। आगे सवाल है कि राज्य द्वारा मांग करने पर भारत की संसद उन राज्यों के लिए किस अनुच्छेद के अंतर्गत कानून बना सकती है? तो वो है अनुच्छेद दो सौ बावन। ठीक है, आर्टिकल 252 है, याद रखिएगा। आगे चलेंगे। आगे सवाल है कि संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद की राज्य सूची के किसी विषय पर विधान बनाने की शक्ति पर जो है देता है या प्राप्त करता है? तो वो है आर्टिकल दो सौ उनचास के तहत। तो आर्टिकल दो सौ उनचास में क्या कहा गया है कि राज्य सूची जो है कि किसी भी विषय पर जो है ना विधान जो है बनाने की शक्ति प्रदान है, बस इतना ध्यान रखना है। अब चलते हैं आर्टिकल 253 मतलब दो सौ तिरपन। तो दो सौ तिरपन में क्या कहा गया है कि भारतीय संविधान का जो है जो दो सौ तिरपन है अनुच्छेद जो है संसद को अंतर्राष्ट्रीय समझौताओं को लागू करने के लिए विधि निर्माण की शक्ति दी गई है। तो बस इतना आपको याद रखना है, विधि निर्माण की शक्ति प्रदान की गई है किसके तहत भाई? तो आर्टिकल 253 के तहत। ठीक है, याद रखिएगा, याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय जितनी भी समझौता को लागू करना है ना, तो वो विधि निर्माण जो किया गया है या शक्ति प्रदान की गई है तो आर्टिकल 253 के तहत किया गया है, ये ध्यान रखना है। चलिएगा आगे चलते हैं। आगे की अगर बात करते हैं हम लोग तो देखिए केंद्र राज्य के प्रशासनिक संबंध जो हैं भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो याद रखिएगा दो सौ छप्पन से लेकर दो में है। आर्टिकल 256 से लेकर दो में इसकी चर्चा करता है। ठीक है, याद रखिएगा। क्या देखिए 256 से दो में क्या हुआ ये ध्यान रखिएगा। केंद्र और राज्य के प्रशासनिक संबंध की बात करता है, मतलब केंद्र सरकार और राज्य सरकार की बात जो बीच जो संबंध है प्रशासनिक का, वो याद रखिएगा, उसकी बात करता है। आगे सवाल बनता है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्र सरकार राज्य सरकार को निर्देश दे सकती है, तो वो है आपका अनुच्छेद 256। याद रखिएगा, जैसे ही अगर बात होगी कि केंद्र सरकार का राज्य होगा, केंद्र सरकार और राज्य सरकार को, केंद्र सरकार जो हेड है आप जानते हैं सेंटर है, और राज्य सरकार जो है हमारा राज्य है, वो राज्य सरकार को निर्देश देगी तो किसके अंतर्गत, आर्टिकल 256 मतलब 256 के तहत। चलिएगा, अब बात बनता है अनुच्छेद दो भाई क्या है, तो इसके तहत क्या है कि ना कि अंतरराज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान जो है संविधान के, याद रखिएगा, किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है, तो आर्टिकल 263 के अंतर्गत किया गया है। ठीक है, दो के अंतर्गत। तो अगर आपसे पूछे अंतर्राष्ट्र अंतर्राज्यीय परिषद की गठन की प्रदान करेगा तो अनुच्छेद दो को याद रखिएगा। अगर आगे सवाल अगर बात करते हैं कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग का गठन का प्रावधान है, तो याद रखिएगा अनुच्छेद 280। जैसे ही वित्त आयोग की बात होगी, यहाँ पे देखिए वित्त आयोग की बात होगी तो अनुच्छेद 280 याद रखना है, बस इतना ध्यान रखना है। इतना क्वेश्चन जो घुमा रहा है बस इतना पे ध्यान रखना है। देखिए भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में, इतना तो क्वेश्चन हो गया, में बताया गया है कि संपत्ति का अधिकार जो कानूनी अधिकार है वो चला गया है कहाँ, अनुच्छेद 300 कम में। ठीक है, यही पूछा था, संपत्ति का अधिकार हटा दिया गया है मौलिक अधिकार से, आपको पता है, तो हटा के कहाँ कर दिया गया है, 300 क में, अनुच्छेद का 300 क में कर दिया गया है, बस इतना ध्यान रखना है। अब चलिए यहाँ पे देखिए 311 की बात करते हैं, तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में जो है नैसर्गिक नय नश नय करिएगा नैसर्गिक न्यायालय के प्रसिद्ध सिद्धांत सुनवाई के अधिकार का समावेशन या समावेश जो है किया गया है, तो अनुच्छेद 311 में। देखिए 311 में इसमें क्या है कि एक न्याय न्याय है, ठीक है, छोटा मोटा न्याय है जो कि प्रसिद्ध सिद्धांत है, ये दिया गया है। नैसर्गिक न्यायालय के प्रसिद्ध सिद्धांत की सुनवाई जो भी होगी, याद रखिएगा आधिकारिक समावेश किया गया है, वो किसके तहत, आर्टिकल 311 के तहत। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, देख सकते हैं।
हाँ, ये है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत, याद रखिएगा, राज्यसभा नई अखिल भारतीय प्रशासनिक सेवाओं की रचना का जो है प्रस्तावित कर सकता है, तो अनुच्छेद 312 के तहत। अगर आपसे पूछते कि अनुच्छेद 312 में जो है क्या है, तो याद रखिएगा जो है नई अखिल राज्यसभा के द्वारा, याद रखिएगा, तो राज्यसभा के अंतर्गत मान के चलिए कि नई अखिल भारतीय प्रशासनिक सेवाओं की रचना की प्रस्ताव जो है प्रस्तावित कर सकता है, याद रखिएगा। ठीक है, अब चलते फिर 311 की बात करते हैं दोबारा। इसमें क्या है कि है तो उसी से संबंधित, बस इसमें क्या है कि लोक सेवाओं के लोक लोक जो सेवाओं को संरक्षण प्रदान किया जाता है 311 के तहत। जितनी भी सेवाएँ होती हैं संरक्षण लोक सेवाओं का, वो याद रखिएगा अनुच्छेद 311 की बात करता है। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे यहाँ पे देखिएगा संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संघ और राज्य के लिए लोक सेवा आयोग का प्रदान किया गया है, तो आर्टिकल 315 मतलब 315 के तहत किया गया है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, 315 के तहत किया गया है, याद रखिएगा। क्या किया गया है, तो संघ और राज्यों के लिए लोक सेवाओं आयोग का प्रदान किया गया है। ठीक है, आप देख सकते हैं। आगे भी चलेंगे, आगे भी बहुत सारा क्वेश्चन है मेरे दोस्त, देखिए आप देख सकते हैं ये अंतिम क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं। चलिएगा, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोक सेवा आयोग के सदस्यों को हटाया जा सकता है, तो याद रखिएगा अनुच्छेद 317 के तहत हटाया जा सकता है, याद रखिएगा। तो पूछ देगा आपसे कि लोक सेवा आयोग के सदस्यों को अगर हटाना है हमें तो किस कौन से आर्टिकल के तहत हटाएंगे, तो याद रखिएगा आर्टिकल 317 के तहत हटाएंगे, मतलब 317 के तहत हटाएंगे, ये ध्यान रखना है। यहाँ पे देखिए 320 की अगर बात करें तो संघ लोक सेवा आयोग के कार्यों का उल्लेख, जैसे ही कार्य की बात होगी या उल्लेख की बात होगी तो आर्टिकल 320 को याद रखेगा। किसे याद रखेंगे? 320 को। अब 300 आर्टिकल जो है 324 की अगर बात करते हैं तो क्यों करते हैं क्या भाई, तो इसमें देखिएगा कि निर्वाचनों का निरीक्षण, निरीक्षण करना, निर्देशन या नियंत्रण करने के लिए निर्वाचन आयोग का स्थापना अगर होता है तो वो आर्टिकल 324 के तहत होगा, हमेशा याद रखिएगा। आगे सवाल बनता है यहाँ पे देखिए अनुच्छेद अगर 331 की अगर बात करें तो संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधित्व जो प्रतिनिधित्व सॉरी प्रतिनिधित्व हेतु प्रदान किया गया है वो आर्टिकल 331 के तहत किया गया है। ठीक है, आगे चलेंगे। आगे सवाल बनता है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जाति, ठीक है, अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के लिए जो आरक्षण का प्रावधान किया गया है वो आर्टिकल याद रखिएगा 335। एकदम वीवीआई है, नोट कर लेंगे। क्यों? क्योंकि आर्टिकल 335 जो है याद रखिएगा क्या है, अनुच्छेद मतलब 35 जो है 335, उसमें क्या है कि अनुसूचित जातियां और अनुसूचित जनजाति की आरक्षण की बात करता है, बस इतना ध्यान रखना है। आगे चलते हैं।
आगे यहाँ पे देख सकते हैं कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जनजाति के लिए एक राष्ट्रीय आयोग का प्रावधान किया गया है। तो देखिए 35 में तो आरक्षण की बात हो रही है, लेकिन अनुसूचित जनजाति के लिए स्पेशली एक राष्ट्रीय आयोग का प्रावधान किया गया, वो किया गया है आर्टिकल 338 के तहत। ठीक है, तो 338 ए के तहत किया गया है, ये ध्यान रखना है। फिर आगे देखें तो आगे यहाँ पे देखिए भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी को राज्यभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है। तो आर्टिकल थ्री मतलब आर्टिकल तीन मतलब आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस आई के तहत, यहाँ पे आई दिया हुआ है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे थोड़ी सी आपको क्या देगा, खाली सिर्फ 343 दे देगा, तो आप कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, तो 343 आई के तहत ध्यान रखना है। ठीक है, आगे चलेंगे। जैसे ही हमारी हिंदी भाषा की दर्जा की बात होगी तो 343 आई याद रखिएगा। आई किस अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया है कि संघ की जो राजभाषा है हिंदी तथा लिपि देवनागरिक होगा, तो एकदम आर्टिकल 343, इसमें कोई चेंज नहीं होगा, ना आई होगा ना ये होगा, ऐसा कुछ ध्यान नहीं रखना है, सिर्फ 343 याद रखना है, 343 याद रखना है। ठीक है, तो हमारा संघ की राजभाषा हिंदी और देवनागरिक लिपि होगा, ये ध्यान रखना है। ठीक है, आगे सवाल है कि संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों द्वारा प्रारंभिक जो शिक्षा है मातृभाषा में दिए जाने का प्रावधान किया गया है, तो वो याद रखिएगा अनुच्छेद 350 ए में है, याद रखना है। किसमें? 350 ए में है, याद रखिएगा। ये याद रखेंगे अनुच्छेद जो 350 ए है ये याद रखिएगा मातृभाषा से है, शिक्षा मातृभाषा से है, याद रखिएगा बच्चों के लिए जो प्रारंभिक हम लोग की शिक्षा होगी ना वो 350 ए के तहत होगा। आगे सवाल है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अगर बात करते हैं तो आर्टिकल जो हम लोग 352 है मतलब 352 है, वो याद याद रखना ही पड़ेगा, क्योंकि ये वीवीआई क्वेश्चन इसलिए है क्योंकि राष्ट्रपति द्वारा जो है राष्ट्रीय आपात की घोषणा करता है। ठीक है, तो राष्ट्रीय आपात की घोषणा की बात होगी तो 352 होगा राष्ट्रीय आपात की। अब चलते हैं आगे, तो याद रखिएगा 355 क्यों भाई, 355 भी आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों है? तो चलिए भारतीय संविधान के याद रखिएगा 355 जो आर्टिकल है के तहत जो है भारत सरकार का दायित्व है कि वह बाहरी आक्रमण, जो बाह्य आक्रमण होता है, बाहरी आक्रमण तथा आंतरिक अशांति से राज्यों की रक्षा करे, उसके लिए ये 355 जो है आर्टिकल लगाया जाता है, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे सवाल बनता है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल होने पर राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है, तो वो याद रखिएगा वो करेगा आर्टिकल 356 के तहत। तो याद रखिएगा जैसे ही राष्ट्रपति शासन लागू की बात होगी तो आर्टिकल 356 होगा, राष्ट्रीय आपात की बात होगी तो 352 होगा, और अगर बाहरी आक्रमण या अशांति की बात होगी तो हम लोग क्या बात करेंगे, तो 355 की बात करेंगे, 355 की बात करेंगे। अब चलते हैं 360 की अगर बात करते हैं तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के आधार आधार पर वित्तीय आपात अगर लग जाता है, उद्घोषणा करता है, राष्ट्रपति करता है, तो याद रखिएगा वो है अनुच्छेद 360, मतलब 360। तो आर्टिकल 360 में ये चर्चा है वित्तीय आपात की। राष्ट्रीय आपातकाल की बात करते हैं तीन सौ बावन करते हैं 352 को, और 356 की अगर बात करते हैं तो राष्ट्रपति शासन की बात करते हैं, लागू करने की बात करते हैं, ठीक है। अब फिर है आर्टिकल 352 की अगर बात करते हैं तो इसमें ध्यान रखिएगा भारतीय संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का एक बार प्रयोग हुआ है। जैसे ही बात करेगा कि भारतीय संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का जो है प्रयोग कितनी बार हुए हैं, तो एक बार हुए हैं, तो किसके तहत हुए हैं, तो आर्टिकल 52 के तहत हुआ है। बस इतना ध्यान रखना है। यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे क्या है कि भारतीय संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का एक बार प्रयोग हुआ है, वो किस आर्टिकल के तहत, तो आर्टिकल 352 के तहत, मतलब अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत, ठीक है, याद रखिएगा। यहाँ पे अगर बात करते हैं हम लोग कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत प्रत्येक राज्य मातृभाषा का प्रसार एवं अनुदेश प्राथमिक शिक्षा में लागू किया जा सकता है या किया मतलब कर सकते हैं, तो वो आर्टिकल 350 ए के तहत करेंगे। हमेशा याद रखिएगा मातृभाषा की बात होगी 350 ए की बात करेंगे। आगे सवाल बनता है, मतलब अनुदेश प्राथमिक शिक्षा में लागू करने की बात हो रही है, ठीक है, 350 ए का याद रखिएगा। अगर बात करते हैं कि किस अनुच्छेद में संसद को संवैधानिक संशोधन का अधिकार दिया गया है, तो आर्टिकल 368, यही है 368 बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि संसद को संविधान संशोधन का अधिकार है, संविधान संशोधन का, तो वो 368 में। अगर आपसे बात करते हैं कि कौन सा धारा जो है जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था, उसे हटा दिया गया है, तो वो था हमारा 370। 370 जो था जम्मू कश्मीर का था, लेकिन वो हट गया है, याद रखिएगा। अब तो बहुत चेंज हो गया है कि नहीं। चलिए आगे चलते हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में विभिन्न राज्यों से संबंधित विशिष्ट जो प्रावधान का उल्लेख बात होती है, मतलब उल्लेख होता है या उल्लेख है, तो वो है आर्टिकल 371। मतलब 371, अनुच्छेद 371 में क्या है कि जो विभिन्न राज्यों का जो संबंधित जो विशिष्ट प्रावधान होते हैं उसकी बात की गई है 371 में, याद रखिएगा 371 में याद रखेंगे। आगे सवाल बनते हैं कि 371 क में क्या बात किया गया है। चलिए, तो इसमें क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारतीय संविधान के जो है जो 371 अनुच्छेद है के अंतर्गत नागालैंड जो है, नागालैंड राज्य के संबंध में विशेष उपबंधों का प्रावधान किया गया है। तो उसमें नागालैंड के बारे में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नागालैंड के लिए स्पेशल विशेष अधिकार है, याद रखिएगा आर्टिकल 371 के क में, याद रखिएगा।
आगे चलते हैं, अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे की बात करते हैं तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा, याद रखिएगा किस अनुच्छेद द्वारा भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस और भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के निरसन निरसन का स्पष्ट प्रावधान जो है, प्रावधान है, याद रखिएगा प्रावधान है, ठीक है, प्रावधान है किया गया है, तो अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे में किया गया है। बस इतना ही ध्यान रखना है। भारतीय शासन अधिनियम तीन सौ पंचानवे में अगर बात, बात करें कि स्पष्ट प्रावधान कहाँ किया गया है तो याद रखिएगा आर्टिकल तीन सौ पचपन में किया गया है, याद रखेंगे। अब कुछ कुछ जो आर्टिकल है, दो जो तीन आर्टिकल है ये अंतिम है, इसके बाद समाप्त हो गया आपका जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आर्टिकल और अनुसूची थी वो समाप्त हो गया है कि नहीं। तो देख सकते हैं कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकार प्रदान करने का प्रावधान जो है अनुच्छेद अठारह में है। ये भी वी आई क्वेश्चन है, इसे आप चुकिएगा मत, याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने लास्ट में ये रखा गया है। आगे सवाल है कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में उपबंध है, मतलब उपबंध है दिया गया है कि चौदह वर्ष से कम उम्र के किसी बालक को किसी कारखाने या खाने में काम करने के लिए नियोजित नहीं किया जाएगा, तो वो है आर्टिकल चौबीस, मतलब अनुच्छेद चौबीस में। अगर बात करते हैं अड़तालीस, अड़तालीस का ए में, मतलब अड़तालीस का ए का, तो इसमें क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत बार पूछा हुआ है, याद रखिएगा। भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा कि प्राकृतिक पर्यावरण की संरक्षण एवं सुधार, ये कथन जो है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में जो है कहते हैं, क्या कहते हैं, सम्मिलित है, याद रखिएगा, तो आर्टिकल अड़तालीस ए में। तो कैसा लगा ये वीडियो बताइएगा ज़रूर। जय हिंद, जय भारत मेरे दोस्त। आपका आर्टिकल अनुच्छेद खत्म हो गया। पंचायत का वीडियो नहीं देखें तो देख लीजिएगा आप, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पंचायत का इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आने वाला, ये भी जान लीजिए। Bye bye.